Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं Tennis Elbow इंजरी के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों इसके पहले मैं छः वीडियो बना चुकी हूँ स्पोर्ट इंजरी यानी खेल में लगने वाले चोटों के बारे में। चोट कितनी प्रकार के होते हैं, मुलायम ऊतकों की चोटें, हड्डियों की चोटें, जोड़ों की चोटें एंड अन्य चोटें जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, उन सबको मैं छः वीडियो में बना चुकी हूँ। ये सातवां वीडियो है इंजरी के। दोस्तों आज Tennis Elbow के बारे में बता रही हूँ। Tennis Elbow जो है यह ज़्यादातर एल्बो मतलब हमारा कोहनी, जो हाथ की कोहनी होती है वहाँ पे ज़्यादातर ये लगती है, इसलिए इसका नाम है Tennis Elbow. ज़्यादातर टेनिस वाले खेलों में यानी, यानी कि जो इस प्रकार के खेल होते हैं, रैकेट के वाले खेल होते हैं, उसमें ज़्यादातर ये लगता है, इसलिए इसका नाम Tennis Elbow रखा गया है। ये एक ओवर यूज चोट है, बार बार यूज होने से ये चोट लगती है। तो इसको एल्बो टेंडनाइटिस, एपिकोंडिलाइटिस भी बोला जाता है। क्या क्या बोला जाता है Tennis Elbow को? एल्बो टेंडनाइटिस, एपिकोंडिलाइटिस भी बोलते हैं। दोस्तों इसमें इपिकोंडाइल, इपिकोंडाइल जो कोहनी के पास की जो हड्डी होती है वहां के पेशी या टेंडन को इपिकोंडाइल बोलते हैं। जहां पे हमारी कोहनी होती है यानी एल्बो होता है, वहां की हड्डी के पास की जो पेशी या टेंडन होती है उस टेंडन को एपिकोंडाइल बोलते हैं। तो उसी एपिकोंडाइल कोहनी के पास यानी एल्बो के पास की टेंडन या पेशी एपिकोंडाइल में सूजन, जलन और लालपन तथा दर्द यानी कि इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसी को हम कहते हैं Tennis Elbow. यह चोट ज्यादातर कोहनी के पास, यानी यह चोट कहाँ पे लगती है? कोहनी यानी एल्बो के पास, हाथ के जो जोड़ होता है इसको कोहनी या एल्बो कहते हैं। तो कोहनी यानी एल्बो के पास स्थित पेशी व टेंडन के बार बार प्रयोग होने से, तो वहां पे कौन सी पेशी होती है? एपिकोंडाइल, तो उसके बार बार प्रयोग होने से यह चोट लगती है। यह किन कारणों से होती है? तो इसका कारण है एपिकोंडाइल हड्डी के पास जो टेंडन होती है, एपिकोंडाइल के पास के टेंडन के टूट जाने या हड्डी के ऊपर से हट जाने के कारण यह चोट लगती है, या कोहनी के पास के टेंडन के क्रोनिक रूप से Stress fracture के कारण, यानी बहुत ज़्यादा मतलब धीरे धीरे करते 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 क्रोनिक मतलब मैंने बताया है कि अवधि के आधार पर चोटें तीन प्रकार की होती हैं, एक्यूट, पोस्ट एक्यूट, क्रोनिक। तो क्रोनिक सबसे पुरानी चोटें होती हैं।
तो ऐसी चोट इस जो क्रोनिक रूप से Stress fracture के कारण भी इस यह चोट लगती है। एंड फोर आर्म यानी कि अग्रबाहु के अचानक खिंच जाने से, रैकेट वाले खेलों में गलत तरीके से ग्रिप करने से, रैकेट से गलत तरीके से हिट करने से, अधिक भारी रैकेट का प्रयोग करने से, ओवर साइज ग्रिप करने से, भारी बॉल का प्रयोग करने से, रैकेट के तारों का टाइट होना, इन सब कारणों से एल्बो में हमारे चोट लगता है। इसको Tennis Elbow कहते हैं। Tennis Elbow को हम किस प्रकार से पता लगा सकते हैं कि हमारे में Tennis Elbow इंजरी लगा है? तो इसके लिए हम हाथ का प्रोनेशन मूवमेंट कराने पर, यानी प्रोनेशन सुप्रेनेशन मूवमेंट मैंने पढ़ा दिया है, शरीर की गतियां कितनी प्रकार की होती हैं, उस वीडियो को आप देखेंगे किनेसियोलॉजी वाले प्लेलिस्ट में तो मिल जाएगा। तो हाथ का प्रोनेशन जो है, यानी कि हमारी हथेलियां जमीन की ओर, देखिए सुपाइनेशन और प्रोनेशन, प्रोनाइन पोजीशन दो चीज होता है। तो सुपाइनेशन में हमारा हाथ आसमान की ओर होता है, जबकि प्रोनेशन में हमारा हाथ जमीन की तरफ होता है। तो उल्टा जब हम हाथ करेंगे, घुमाएंगे, तो हम हमको पता चलेगा कि हमारे कोहनी में यानी एल्बो में कुछ इंजरी हुआ है या नहीं, ठीक है। तो दर्द करेगा ऐसे घुमाएंगे तो, ठीक। एल्बो फ्लेक्शन एक्सटेंशन यानी कि फ्लेक्शन मतलब मोड़ना, एक्सटेंशन मतलब फैलाना। आप अपने हाथ को मोड़ेंगे या फैलाएंगे यानी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन करेंगे, उसके दौरान भी पता लगेगा। रेडियस का ह्यूमरस के संग जम जाना, जो रेडियस हड्डी है वो ह्यूमरस के साथ एकदम जम जाता है। इधर से ऊपरी बाह की जो ह्यूमरस हड्डी है, इधर की रेडियस, दोनों एक में जम जाते हैं, जिससे हमारा वो फ्लेक्शन यानी कि गति नहीं हो पाती है, इससे पता चलता है। आप दोस्तों जानेंगे कि Tennis Elbow चोट कितने प्रकार का होता है। तो Tennis Elbow चोट दो प्रकार का होता है, fore hand tennis elbow and back hand tennis elbow. Fore hand tennis elbow क्या होता है, जो हमारा अग्रबाहु होता है, फोर मतलब अग्र होता है, ठीक है। तो अग्र बाहु जो होता है, अग्र का हाथ जो होता है, जब इसमें जैसे कि चित्र में दिख रहा है कि जब बार बार फोर हैंड ड्राइव लगाया जाता है, यानी आगे के हाथ से बार बार फोर हैंड ड्राइव जब लगा लगाया जाता है, उस दौरान वृष्ट यानी कलाई में कि नीचे की तरफ, जैसे कि आप एक रैकेट पकड़ के फोर हैंड सामने से ऐसे ऐसे क्या कहते हैं कर रहे हैं, ड्राइव लगा रहे हैं, तो आपका जो कलाई है, वृष्ट है, नीचे की तरफ आता है, इससे उस पर ज़्यादा जोर पड़ता है, जिससे कि जिसके कारण जो फ्लेक्सर समूह की पेशियों में सूजन व दर्द आ जाता है। जैसे कि चित्र में दिख रहा है कि फ्लेक्सर समूह की पेशियां कौन है, तो उसमें दर्द होने लगते हैं।
दूसरा है बैक हैंड Tennis Elbow. इसमें क्या होता है कि कमजोर व नए खिलाड़ी में अधिक लगता है। जो कमजोर खिलाड़ी है या नए खिलाड़ी है उसमें अधिक लगता है, क्योंकि ऐसे खिलाड़ी बैक हैंड ड्राइव गलत तरीके से मारते हैं, जिससे कलाई यानी ब्रेस्ट की पेशियों में दर्द और सूजन होने लगता है। इस चोट का संबंध एक्सटेंसर समूह की पेशियों से है। ठीक है तो, तो दोस्तों ये था आपका Tennis Elbow के बारे में। दोस्तों ये Tennis Elbow बहुत बार पूछा जाता है और वेरी इंपॉर्टेंट है और कई बार हम इसमें कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो हम बना देते हैं। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए एंड क्या कमी है उसको भी बताइए। एंड दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, अपने ग्रुपों में शेयर कीजिए, जो भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है TGTPGTLT की, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा टॉपिक दिया जा रहा है। तो आप मेरे चैनल पे बने रहिए, जो भी टॉपिक बचा हुआ है सब के सब मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूँगी।
तो दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।